पब्लिक की पावर, जनता की ताकत का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि आदिपुरुष की रिलीज डेट को अब पोस्टपोन कर दिया गया है। जी हां, पहले आदिपुरुष 12 जनवरी 2023 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन अब इस मूवी को 16 जून 2023 को रिलीज किया जाएगा, पांच महीने बाद। आखिर ऐसा क्या हो गया कि जो मेकर्स है आदिपुरुष के, वो घबरा गए, डर गए, भयभीत हो गए जनता से और उन्होंने अपनी रिलीज डेट को आगे खिसका दिया। जनता जनार्दन के आगे बड़े से बड़ा प्रोड्यूसर, बड़े से बड़ा डायरेक्टर, बड़े से बड़े एक्टर कुछ भी नहीं है। जैसे ही आदिपुरुष का टीजर रिलीज हुआ था, तुरंत ही जनता ने इस टीजर के ऊपर अपने विचार व्यक्त करे और ना ही सिर्फ इस टीजर को, इस मूवी को बॉयकॉट करने की मांग उठाई, बल्कि इस मूवी पर प्रतिबंध लगाने की भी मांग उठाई थी। जिस तरीके से इसके अंदर प्रभु श्री राम को चमड़े के चप्पल में दिखाया गया है, मूछें बिल्कुल डल है, फेस पर डलनेस है, वो चमक नहीं दिख रही। हनुमान के कैरेक्टर को जिस तरीके से एक मौलाना का रूप दे दिया गया है, माता सीता को स्लीवलेस साड़ी पहना दी गई है और रावण को खड़े बाल, आंखों में सुरमा, आंखों में लेंस और चमगादड़ के ऊपर बिठा दिया गया है। इन सब चीजों को देखने के बाद लोगों की भावनाएं आहत हुई। इसके बाद मेकर्स घबरा गए, पसीना आ गया उनको, हिल गए वो कि भाई साहब ये हमने क्या कर दिया, ये हमने क्या बना डाला। 400 करोड़ का बजट है इस मूवी का, 400 करोड़ का, लेकिन अब इस मूवी को पोस्टपोन कर दिया गया है तो 100-150 करोड़ रुपए और लगेंगे वीएफएक्स को ठीक करने में। तो कुल मिला के इसका बजट हो जाएगा 550 करोड़ के आसपास। अब 550 करोड़ की मूवी जो बन गई है, अब 550 करोड़ का भारी भरकम बजट तो बन गया है, लेकिन अब इस मूवी को हिट होने के लिए कम से कम 800-900 करोड़ रुपए तो कमाने पड़ेंगे। उसकी अभी राह बहुत दूर की है, बहुत दूर की बात है वो। चलिए जरा आपको दिखा देते हैं कि Om raut, जो कि आदिपुरुष के डायरेक्टर हैं, उनकी तरफ से क्या ऑफिशियल स्टेटमेंट आई है। आदिपुरुष केवल एक फिल्म नहीं, प्रभु श्री राम के प्रति भक्ति एवं हमारे गौरवशील इतिहास और संस्कृति के प्रति हमारी प्रतिबद्धता का प्रतीक है। दर्शकों को एक अद्भुत अनुभव देने के लिए आदिपुरुष के निर्माण से जुड़े लोगों को थोड़ा अधिक समय देने की आवश्यकता है। आदिपुरुष अब 16 जून 2023 को प्रदर्शित होगी। हम एक ऐसी फिल्म बनाने के लिए प्रतिबद्ध हैं जिस पर संपूर्ण भारत को गर्व होगा। इस रामकाज में आपका सहयोग, प्रेम और आशीर्वाद हमें सदैव प्रेरित करता रहता है और करता रहेगा। Om raut. और लिखा है, रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाई पर वचन न जाई। क्या चीजें ठीक करनी चाहिए Adipurush movie के अंदर, उसके बारे में बात कर लेते हैं। पहले बात करते हैं श्री राम का करेक्टर। जिस तरीके से श्री राम को चमड़े के चप्पलों में दिखाया गया है, उसको हटाना चाहिए। चमड़े के चप्पल नहीं पहनते थे प्रभु श्री राम, खड़ाऊ पहनते थे। दूसरी चीज, हनुमान जी का करेक्टर, जिस तरीके से हनुमान को मौलाना के रूप में दिखाया गया है वो बिल्कुल गलत है। अगर आपने हनुमान चालीसा पढ़ ली होती तो आपको समझ में आ जाता कि हनुमान जी का वर्णन किस प्रकार किया गया है। कंचन बरन विराज सुबेसा, कानन कुंडल कुंचित केसा, हाथ वज्र और ध्वजा विराजे, कांधे मूंज जनेयु साजे। अर्थात प्रभु आपका रंग स्वर्ण के समान है, सुंदर वस्त्रों से आप सुसज्जित हैं, कान में कुंडल और घुंघराले बालों से आप सुशोभित हैं, हाथ में व्रज और ध्वज है, कांधे पर मूंज के जनेऊ की शोभा है। तो इस तरीके से हनुमान जी का वर्णन किया गया है हनुमान चालीसा के अंदर। आप वो दिखाइए, ना कि यह मौलाना का रूप दिखाइए। तीसरी चीज सुनिए, सीता माता को जिस तरीके से आपने स्लीवलेस साड़ी में दिखाया है ये बिल्कुल गलत है। सीता माता जिस वस्त्र में रहा करती थी उस चीज को आप दिखाइए। चौथी चीज, जिस तरीके से रावण को आपने खड़े बाल करके दिखाया है, आंखों में सुरमा लगवाया है, लेंस लगवाया है, भाई साहब ये कौन से जमाने का रावण है? रावण में लाख बुराई थी, रावण लेकिन छपरी नहीं था, लेकिन आपने इस रावण को छपरी बना दिया है। रावण को मुकुट पहनाइए, सोने की लंका दिखाइए, आपने काल कोठरी दिखा रखी है। और जिस तरीके से रावण चमगादड़ के ऊपर बैठ के आ रहा है ना, इसको काटिए, इसको वीएफएक्स की मदद से ठीक करिए। चमगादड़ नहीं था रावण के पास, पुष्पक विमान था। तो चमगादड़ को पुष्पक विमान से रिप्लेस कीजिए और इसी पुष्पक विमान में श्री राम, हनुमान, सीता माता और सब लोग अयोध्या आए थे रावण को मार के। तो ये सब चीज़ों को आप ठीक कीजिए। और पांचवी बात, जिस तरीके से वानर सेना को आपने दिखा रखा है, चिंपैंजी, गोरिल्ला, ओरेंगुटानस, ऐसा लग रहा है कि वॉर ऑफ एप्स देख रहा हूं मैं। वानर जो थे, जिस तरीके से उनका वर्णन किया गया है हमारे ग्रंथों में, उस तरीके से दिखाइए, ना कि कुछ भी आप कार्टून छोटा भीम दिखाने में लगे हुए हैं। तो इन सब चीज़ों को ज़रा संज्ञान में लेके आइए। अभी आपके पास सात महीने का वक्त है, इन सात महीने में आप सब चीज़ों को सोचिए कि हमें कैसा ठीक करना है। सात आठ महीनों में अच्छे से काम कीजिए वीएफएक्स के ऊपर। मैं सराहना भी करना चाहूँगा आदिपुरुष के मेकर्स का कि उन्होंने अपनी गलती मानी, कबूल करी कि उनसे गलती हुई है और अब उन्होंने पाँच महीने और मांगे हैं ताकि इस गलती को ठीक किया जा सके। आप पाँच महीने लीजिए, आप एक साल लीजिए, आप दस साल लीजिए, लेकिन गलती को ठीक करिए। ये सिर्फ एक मूवी नहीं है, ये रामायण है। श्री राम है, हनुमान है, इन सब का वर्णन है इसके अंदर। लोगों की आस्था जुड़ी है, लोगों का बिलीफ जुड़ा है।
और अगर आस्था को ठेस पहुंचेगी तो मैं अपनी आवाज़ उठाऊंगा, हम सब अपनी आवाज़ उठाएंगे, चाहे फिर आप कोई भी हो, फर्क नहीं पड़ता। क्योंकि no name is greater than Shri Ram, no bhakt is greater than Hanuman. Ram से बड़ा कोई नाम नहीं, हनुमान से बड़ा कोई भक्त नहीं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर कीजिए। जो भी आपकी राय हो मुझे बताइए comment सेक्शन में। कोई सुझाव देना हो या कोई शिकायत करनी हो तो आप Instagram पर मुझे मैसेज कर सकते हैं। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय श्री राम।